हलो एवरिवान गुद मॉर्निंग और वेल्कम टू अंबिश्यस बाबा डॉट कॉम वी आ बाक विद आर डेली करेंट अफेस तो चलिए जानते हैं 6 और 7 सेप्टेंबर के करेंट अफेस क्या है इसके अलावा अगर आपने हमारा वीकली रिविजन करेंट अफेस क्लास मिस किया है तो उपर आई बटन में आप उसे चेक कर सकते हैं 200 प्लस का पार्ट वन पढ़ाया था हमने संडे को तो चलिए बढ़ते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ पहला सवाल इन में से किस राज्य सरकार ने हर्याली सुनक्षित करने के लिए पर्यावरन की रक्षा करने के लिए और हमारे नागरिकों को हर्याली रक्षक बनाने के पूले आप लॉंज किया है पांच उप्षिन से हमारे पास दो चलिए दा यसर दी पंजाब पंजाब की सरकार ने हरयाली रक्षक अपने सीटिजन्स को बनाने के लिए आई रख वाली आप लॉंज किया है जानते हैं डीटेल से पहले हम बात करेंगे कि आप क्यों स्ट्रेशन हो रहा है जिस के ढοоту ग्रीन कवर में काफी कम होते जा रहा है तो इसके लिए अलग अलग स्टेट गव्रमेंट अलग अलग मैजार्टर ले रही है जिसके तहट हमारे जो ग्रीन कवर उसको डिप्लीट होने से बचाया जा सके तो पंजाब की सरकार ने लॉंच किया है आई रखवाली आप इसी से रिलेटेड कुछ दिन पहले औरिस्सा की सरकार ने एक स्कीम लॉंच की थी जिसका नाम था सबूजा औरिस्सा जिसके तहत वहां के जो चीफ मिनिस्टर है उन्होंने यह कहा था कि वह 1.3 lakh hectares की जमीन पर रिक्षार ओपन करेंगे जिसके तहर और इससा का जो ग्रीन कवर है वह मेंटेन किया जा सके तो चलिए अब बात करते हैं आई रखवाली आप के बारे में तो पंजाब के स्टेट फॉरस्स डिपार्टमेंट ने 3 सेप्टेंबर को और पेड़ लगाना चाहते हैं वो और जादा मस्बूत होगी क्योंकि इससे लोग अपना योगदान दे सकेंगे इस अप्लिकेशन को लॉंच किया है पंजाब के फॉरस्स मिनिस्टर सद्दू सिंग धरमसोत ने और लॉंच करते वे उन्होंने ये कहा था कि इसको डेवल लगाने के लिए तो चलिए अब बात करते हैं कि हाल फिलाल में कौन-कौन से लेटिस आप्स लॉंच किये गए हैं तो NHAI और हमारे रोर एंड ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर ने मिलकर लॉंच किया है हरत पत आप जिसके तहर इनका विजन है कि वर्ज 2023 तक भारत में जितने भी नाशनल हाइवे से वह 100 परसंट ग्रीन हो जाए और इससे जो हमारा हाइवे बिल्डिंग का कॉस्ट है वह भी 25 परसंट तक कम हो जाए इसके अलावा टाटा डिजिटल ने हाल ही में एक सूपर आप लॉंच किया है जिसके तहर जो टाटा के अलग-अलग वेबसाइट हैं जिसकी क्रोमा टाटा क्लिक वह सब इंटिग्रेट किये जाएंगे टू सूपर आप जिससे उनके जितने भी कंजूमर्स है उन्हें अलग-अलग वेबसाइट की चेक करने की जरुवत नहीं है इसके साथ हमारे इंडियन एफोस ने हाल ही में माई आई एफ नाम का एक लॉंच किया है जिसके तहर्त जो इंडियन एफोस के आस्परेंस है उन्हें इंडियन एफोस के बारे में सारी इंफरमेशन इस आप के माध्यम से मिल जाएंगी जैसे कि उनका पे पाकेजिस क्या है सालरी स्ट्रक्चर क्या है क्या क्या ट्रेनिंग की रिक्वार्मेंट से क्या educational qualifications की requirement है ऐसी कई सारी information उन्हें IAF के app पे मिल जाएंगी और इसके अलाबा हमारे रक्षा मंत्री ने launch किया है DGNCC app जो की है for national cadet corps जैसा कि उनकी training बंध है due to covid-19 इसके लिए ये app launch किया गया है जिससे उन्हें उनका study material, educational curriculum ये सब इस app पे मिल जाएंगे इसके साथ इसकी सबसे unique feature ये है कि वहाँ पर एक query का option है तो कोई भी NCC का cadet अगर उन्हें कोई भी query हो तो वह इस app पे उसे post कर सकते हैं और backend में जो उनका export panel है वह इसका जवाब देगा जिससे जो cadets है उनकी problems solve हो जाएगी तो चलिए बढ़ते हैं दूसरे question की तरफ दूसरा सवाल हमारी केंद्री शिक्षा मंत्री द्वारा किये गए अंग्रेजी और विदेशी भाषा विश्व विद्याले हैद्रबाद द्वारा विकासित मुफ्त mobile application का नाम बताईगे पाच options है हमारे पास तो चलिए the answer is b English pro English pro नाम का एक free mobile application डेवलप किया गया है English and foreign languages university हाइद्रमाद द्वारा तो चलिए जानते हैं details तो हमारे केंद्री मंत्री औफ एडुकेशन ने लांच किया है एक free mobile app जिसका नाम है English pro इस आप को डेवलप किया है English and foreign languages university हाइद्रवाद में under USR जो की है university social responsibility यह first of its kind initiative है जिसमें किसी विश्वविद्याले ने एक आप लांच किया है लोगों की भलाई के लिए यह काफी useful digital tool रहेगा और एक educational resource के रूप में काम करेगा चाहे teachers के लिए हो students के लिए हो या उन बच्चों के लिए हो जो अलग-अलग backgrounds से आते हैं जैसा कि हम जानते हैं कि English काफी जादा important हो गया है आज कल के world में और बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिने English सही ढग से बोलना या प्रोनाउंस करना नहीं आता तो उनके लिए काफी जादा आप useful रहेगा इससे वो English सीख सकते हैं और इससे उनका personality development भी होगा और वो जो communication gap वो face करते हैं वो भी कम हो जाएगा तो ऐसा मानना है कि इस आप से बहुत सारे उन students को फाइदा होगा जो बहुत frequently जिनके पास English बोलने या पढ़ने का access नहीं है तो चलिए बढ़ते हैं आगे तीसरे question की तरफ तीसरा सवाल इन में से किस देश के पास अब दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सड़क network है पाच options है हमारे पास तो चलिए the answer is C India अब भारत के पास दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सड़क network है तो चलिए जानते हैं details तो हाली में 60th annual convention of S.I.A.M. जो की हो रहा था वीडियो conferencing के माध्यम से 4 September को उसमें हमारे road transport और highways मिनिस्टर नितिन गटकरी ने कहा था कि दुनिया अब इंडिया में अब दूसरा सबसे बड़ा road network है और यह जो हाली के years में tremendous growth हुआ है in construction of express way and highways यह उसी का नतीजा है जो हमारी road building की capacity है वो average है 30 km a day और उसमें highest गई है up to 40 km per day for highways ऐसा मानना है कि कुछ वर्षों का आप data उठा के देखे तो 60% और यह जो construction हुआ है वो हुआ है in the state of महराश्टरा चलिए बढ़ते हैं तीस चौथे question की तरफ चौथा सवाल इन में से किस ने भारत से पांचवे bricks संस्कृती मंत्रियों की बैठक में भाग लिया है पांच options है हमारे पास तो चलिए the answer is ई प्रहलात सिंग पतेल प्रहलात सिंग पतेल ने 5th bricks cultures minister की meet में हिस्सा लिया है तो चलिए जानते हैं details तो जैसे कि हमने question में ही पढ़ा है कि हमारे केंद्री मंत्री of state for culture and tourism श्री प्रहलात सिंग पतेल ने 5th bricks cultures ministers की meet को attend किया है और इसमें अधिक्षता रही है Russian Federation की इसमें bricks जो कि 5 देशों का मिलन है जो कि है Brazil, Russia, India, China and South Africa इन सभी ने हिस्सा लिया है इसमें कई सारी मुद्दों पर चर्चा हुई थी और mainly कि कैसे हम digital online exhibition को hold कर सकते हैं उसके लिए क्या-क्या options हम exercise और explore कर सकते हैं इस पर बात चीत हुई थी और ये भी बात हुई थी कि कैसे हम full cooperate कर सकते हैं और अपना content share website कर सकते हैं under the bricks alliance चलिए बढ़ते हैं पांच में question की तरफ पांचवा सवाग RBI द्वारा जारी priority sector lending की जो guidelines है उनके हिसाब से इन में से कौन से शेनियों को प्रात्मिक्ता के शेत्र में वित के लिए योग ये ताजार रिंड के रूप में शामिल किया गया है पांच options है हमारे पास चलिए the answer is D all of the above RBI की जो revised priority sector lending की जो guidelines है उनके हिसाब से इस बार तीन categories को include किया गया है as fish category जिनको finance provide किया जाएगा under the priority sector चलिए जानते हैं details तो Reserve Bank of India ने 4 September को अपनी revised priority sector lending की जो guidelines है उसे release किया था और उसमें उन्होंने include किया था entrepreneurship और renewable resources को as the emerging national priorities चलिए बात कर लेते हैं priority sector lending क्या है इसमें जो हमारी Reserve Bank of India और जो हमारी सरकार है जो समझती है कि काफी जादा important है हमारे country के growth के लिए उन categories को इस बार include किया गया है तो इसमें banks जो है वो finance कर सकती है start-ups को 50 करोड उपे तक का और इसके साथ-साथ जो हमारे किसान है जो solar power plants को install करना चाहते हैं जिसके तहर्ट agricultural pumps को connect किया जा सके for solarization उन्हें भी फिनांस किया जाएगा और इसके साथ-साथ जो भी compressed bio class plants set-up करना चाहते हैं उन्हें भी bank से आसानी से loan मिल जाएगा तो इन तीन categories को इस बार fresh categories eligible for finance under the priority sector में include किया गया है इससे साथ-साथ हमारा जो health infrastructure है उस पे भी 10 करोड तक का finance हो सकता है और renewable energy पे 30 करोड तक का finance कर सकती है हमारी banks इसके साथ-साथ 5 करोड तक का finance किया जा सकता है उन लोगों के लिए जो schools set up करना चाहते हैं या फिर drinking water की facilities provide करना चाहते हैं या फिर sanitation की facility provide करना चाहते हैं जैसा कि हम जाते हैं कि ये तीन चीज़ काफी important है पोस्ट-covid-19 world में तो इसी लिए हमारी Reserve Bank of India इनके लिए loan provide करना चाहती है ताकि जिसे हमारे स्कूल से साफ drinking water हो और sanitation ये और ज़्यादा develop किया जा सके भारत में ताकि जो भारत का future है वो और ज़्यादा bright हो चलिए बढ़ते हैं आगे छटे question की तरफ छटा सवाल इन में से किसे बजाज आलियांस life ने अपने brand ambassador के रूप में sign किया है पांच options है हमारे पास तो चलिए the answer is A. आयुश्मान कुराना आयुश्मान कुराना को बजाज आलियांस life ने अपने brand ambassador के रूप में चुना है लाइफ इंशुरर बजाज आलियांस life ने ये announcement किये है कि उन्होंने बॉलिवुट आक्टर आयुश्मान कुराना को appoint किया है as its brand ambassador जो उनकी products और digital services को offline और online mediums में promote करेंगे इसके साथ आयुश्मान कुराना फीचर करेंगे बजाज आलियांस life insurance के अगले campaign smart living में जो की बताएगा about smart protect goal and new digital service smart assist तो चलिए बात कर लेते हैं कुछ important brands के brand ambassador के बारे में तो anti-doping के brand ambassador है आक्टर सुनील शेटी, Puma के brand ambassador है सुनील शेट्री और करीना कपूर, Pepsi के brand ambassador है अभीनेता सल्मान खान, Mastercard के brand ambassador है MS Dhoni, New Ambassador for World Wildlife Fund के brand ambassador है विश्वनाथन आनन, JSW Cement के brand ambassador है सौरफ गांगुली और सुनील शेट्री, E-Bike Go के brand ambassador है हर्बजन सिंग और Oakley's के brand ambassador है रोहिच शर्मा चलिए बढ़ते हैं आगे साथवे question की तरफ, साथवा सवाल, भारत में हर साल शिक्षक दिवर्व किस दिन मनाया जाता है? पांच options है हमारे पास, तो चलिए the answer is A, 5th September को हर साल Teachers Day भारत में मनाया जाता है, चलिए जानते हैं details, तो भारत में हर साल Teachers Day मनाया जाता है 5 September को since the year 1963, इस दिन जो Teachers हैं जो Contribute करते हैं हर बच्चे की लाइफ में, उनके Contribution को सम्मान देने के लिए मनाया जाता है, बिकाज एक Teacher बहुत जादा Responsible होता है एक बच्चे की लाइफ को Shape करने के लिए, इस दिन भारत के दूसरे राश्रपती और पहले Vice President डॉक्टर सल्वापली राधाकृशन का जनम दिन भी है, उनके सम्मान में भी ये दिन मनाया जाता है, क्योंकि वो भारत के जाने माने Learned Scholars में थे in the field of comparative religion and philosophy, चलिए बढ़ते हैं आठवे question की तरफ, आठवा सवाल, हर साल International Day of Charity किस दिन मनाया जाता है, ताच आप्शन से हमारे पास, तो चलिए, the answer is E. 5th September, 5th September को International Day of Charity भी मनाया जाता है, चलिए, जानते हैं details, तो जैसा कि अमने question में ही पढ़ा है कि International Day of Charity, हर साल 5th September को मनाया जाता है, और इसको declare किया था United Nations General Assembly ने, वर्ष 2012 में, इस दिन को मनाने का prime purpose यही है कि लोगों में जागरुकता फैलाई जाए, about charity और एक common platform प्रोवाइट किया जाए, जिससे जो जितने भी दुनिया में charitable activities है, चाहे वो individuals के लिए हो, charities के लिए हो, philanthropic और volunteer organization हो, या फिर खुद के purpose के लिए हो, चाहे वो local हो, national हो, regional हो, और international लेवल पे हो, उनके बारे में लोगों को बताया जाए, और लोगों में charity यानि की दान करने की जो habit है, इसे inculcate किया जाए, तो चलिए, with this we come to the ends of today's class, I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो, अगर ये कीजे और हमारे चानल Ambitious Baba को सबस्क्राइब जरूर कीजे, also please visit our website test.ambitiousbaba.com जहाँ पर कई सारे online mock test आपको मिल जाएंगे, आप अपना desired mock test इस website पर परचेस कर सकते हैं, और उसके बाद आप उसे access कर पाएंगे 24-7, इसके साथ कोई भी शिकायत हो, कोई complain हो या कोई suggestion हो, तो